लॉक्टाउन के दौरान सभी का शेड्यूल बदल गया है और हम मेंसे ऐसे कई लोग हैं जो अब आराम से अपने काम करना पसंद करते हैं उन्हें लगता है कि अब जाना ही कहा है तो आराम से सारा काम किया जा सकता है चलिए यह बात हो गई काम की लेकिन यदि आप रात में खाना भी आराम से कर रहे हैं मतलब की देर रात भूजन कर रहे हैं तो यह आपकी सेहत को नुकसान पहुचा सकता है अगर आप भी यही दिंचर्या अपना रहे है तो एक बार इस से होने वाले नुकसान पर बनी ये वीडियो जरूर देखें बढ़ता है वजन रात में शरीर का मेटाबॉलिजन दिन की अपेक्षा धीमावा कमजोर रहता है जिस वजह से देर रात में खाया गया खाना पचने में परेशानी आती है इस वजह से रात में अधिक मात्रा में कैलोरी बन नहीं हूँ पाती और वजन बढ़ता है बढ़ता है बलड प्रेशा कई जानकारों के अनुसार देर रात खाना खाने से बलड प्रेशा के साथ ही खूम में शुगर का स्तर भी अधिक हो जाता है जो की सेहत को नुकसान पहुचाता है सोने में होती है परेशानी एक रिपोर्ट के अनुसार देर रात स्नेक्स या खाना खाने से स्लीप साइकल भी डिस्टब होती है जिससे गहरी मींद आने में समस्या हो सकती है। साथ ही गैस्ट्रिक समस्या भी हो सकती है सो अलग। चिर्चिरापन अगर आप परियाप्त मात्रा में सुकूं की मींद नहीं ले पाते तो इसका असर आपकी मांसिक सेहत पर भी पड़ता है। दिमाग को परियाप्त आराम नहीं मिल पाता नतीजतन चिर्चिरापन पैदा होता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करे शेयर करे और हमारा हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करें। हन्यवाद